हैलो स्टुटेंट्स कैसे हैं आप स्टुटेंट्स मैं आशा करता हुआ आप लोग सभी अच्छ होंगे स्वस्त होंगे स्टुट्स हम अपना रीविजिन कर रहे हैं और फर्स्ट द्रम का जो रीविजिन है वो हमारा पुह गया एक्सरसाईज 1.3 के उपर और यह elements की जो book है उसके exercise को revise करवाय जा रहा है NCRT Corner को हमने पहले ही soul कर लिया है ठीक है तो students आज हम इसका exercise 1.3 जो है इसका second question discuss कर रहे है तो second question में क्या है identify the following numbers as rational or irrational number with justification तो यह जो आपको कुछ number दिये गए हैं तो यह आपको पैचानने हैं कि वो rational number यहां irrational number है हम लोग अपना यह पहले वाला देख लेते हैं first part is 0.595918 तो इसमें यह हमने देखा है कि इसका जो decimal expansion है यह decimal expansion आपका terminate हो रहा है ठीक है खतम हो रहा है भाग ही है यह decimal expansion तो यह क्या है आपका rational यह rational आ जाएगा ठीक है अब इसका जैसे second part है तो second part में यह 196 है तो इसका square root जब निकालते है तो इसका square root है वो complete आता है पूरा पूरा आता है तो 196 square root आता है 14 तो 14 कैसा है यह यह तो rational number है तो इसका answer क्या रहेगा यह अपका rational irrational आ जाएगा ठीक है यह भी rational हो गया ठीक है अभी इसको देखते है third में तो third में यह irrational आएगा तो irrational कैसे आएगा मैं बताता हूँ यहां से तो मैं इसको क्या लिए सकता हूँ 9 by 10 और इसको ऐसे लिखा जा सकता है ठीक है फिर मैं क्या करता हूँ यह 9 और इसके ओपर यह 10 के ओपर तो मैं अलग से square root नकालता हूँ ठीक है तो इसका तो यह पूरा पूरा आ जाता है यहां पर 10 जो है वो कैसे नंबर है यह पर 10 है इसका square root आपका पूरा नहीं आता है तो यह क्या है आपका इरैसेल नंबर हो जाएगा और यहरेसनल और इरैसेल को डिवाइट तरते हैं तक हंताहि है इसका आंसर जो रहे गधा वहक्या है आपका इरैसनल यह नंबर कैसा यह एरैसनल नंबर है यह वाला यह वाला नंबर है 0 square root 0.9 तो स्ट्टूजन्ट्स इसने Mr. टो किसका स्ट्वेरूरत तो हमें पता है कि-3 आ गया और 10 है 100 है-1 Victoria tiian is that degrees पूरा पूरा निया थे राधुट नमबर है इससका स्ट्वेर निखालेंगे तो मारा पूरा पूरा निया गया जो भेसहें न इस अंड इसको देख लेते हैं तो इसको थोड़ा से सोल करने के बाद यह पता चल पाएगा तो यह इसको सोल करते हैं तो हम लोग यहां से देखते हैं इसको तो मैं 12 को क्या लेख सकता हूं यहां से इसको 3 multiply 2 multiply 2 ठीक है तो दूनी चार 4 के बारा होगे और नीचे मैं इसको क्या लेख सकता हूं यहां से इसको मैं लेख सकता हूं 5 multiply 5 multiply 3 यह 5 है जो 25 25 35 होगे अब यह हम लोग इसका square root निकालने कोशिश करते हैं यहां से देखिए 2 है इसका square बन गया इसका 5 का square बन गया तो मैं क 5 भार हो गया यह और इसके बाद क्या हो गया यह यह 3 इसके अंदर रह गया तो यह undo 3 हो गया ठीक है तो अंडूर 3 से अंडूर 3 cancel हो गया तो क्या हो गया यह 2 by 5 और students आपको clearly पता है 2 by 5 को कैसे number है यह rational है ठीक है यह rational है तो इस तरह से हम लोग अपना थोड़ा से solve करने के इसको पता लगा सकते है कि rational number है यह rational number है इसके बाद students फिल्कुल इसी तरह से आपको यह करना है तो 28 है तो 28 को कैसे लेख सकते हैं यह तो यह 2 multiply ठीक है अभी 28 के factor बनाने तो सीधे सीधे factor भी बना सकते है और सीधे सीधे अगर factor नहीं बनते है तो वह आपना वैसे बना के द बनाना है तो 343 का जब फैक्टर बनाएंगे 343 के तो क्या आएगा तो यह 7 आएगा 7 multiply 7 और multiply 7 क्योंकि मुझे पता है कि यह जो 7 का क्यों होता ही होता है तो 7 को 3 time multiply करना पड़ेगा अभी उसी तरह से जैसे हमने इसमें यहां पर किया तो इसी तरह से इसमें करना पड़ेग तो पेर बन रहा तो उसमें से एक बाहर निकाल देंगे तो यह 2 आगे और यह 7 और इसमें से 7 बाहर चला जाएगे 7 तो 7 अंगूट 7 इस तरह से हम लोग कर सकते हैं तो फिर 7 से 7 कैंसल हो गया तो यह क्या आगया 2 x 7 और आपको किलरली पता है कि 2 x 7 हो क्या है वो एक रहसल नंबर है एक रहसल नंबर है ठीक है 2 x 7 रहसल नंबर हो गया इस तरह से हम लोग यह वाला अपना पार्ट भी क्लियर ली पता लगा सकते हैं ठीक है अभी स्टूरेंट इसको कर लेता हूं यहां से हमारा 3 है और multiply यह अंडूट 8 है तो अंडूट 8 है इसको हम अभी लिखता ञधर थे हमारा आओ अब यह 8 को मैं क्या लिसकता हूं यहां से टू-multiply-2 x 2 ठीक है इस इस में भी इसी तरह से इसमें पेर बन गया तो यहांसे इसको मैं क्या करता हूं तो यहां पर बाहर आई और यहां पर टू-का पेर बन रहा तो इसको भी बहार निकाल लेता हूं और फिर क्या बज़ गया multiply and good 2 बज़ गया इसका पेर नहीं बन रहा है तो यह अंदर ही रहेगा और यहां पर अंडूट 2 हो गया ठीक है फिर मैं क्या गरता हूं यहां से इसके बाद फिर हमारा यहां से यहां से यहां से आता है यह वाला तो इसको भी हमें हमें देखना है तो students अभी हम अपना यह अपना यह 7th part देख ले तो 7th part को तो भी थोड़ा से solve करना पड़ेगा तो यहां से 1 प्लस अंडूट 5 हो गया अब students इस ब्रेकट से पहले यह minus sign तो यह minus sign इस पे भी जाएगा इस पे भी जाएगा इसके साथ दोनों के साथ लेगा तो यहां से यह minus sign इसको ब्रेकट को ओपन करेंगे तो minus sign दोनों के साथ जाएगा तो यहां पर क्या गया यह अपका minus 4 आ गया और यह minus sign दोनों 5 आ ठीक है तो हम लोग क्या करतें इसमें यहां से यहां से इसको तो मैं cancel करी देता हूँ ठीक है यह तो आपका cancel हो जाएगा यह minus sign दोन फाइब अभी क्या बच गया यह बच गया यह बच गया यह बच गया माइनस के 4 और प्लस का 1 ठीक है minusと plus one हो गया तो जितना गया minus ये 3 आ गया अम इस तोसे ये को प्ता होना चाहिए minus 3 हो कैसा नंबर है वो अक Manson number हो है क्या येida normal numberование ये भी rational number 10 ुखे तो ये this number आगे इस इतरह से हम लोग इसका यह कुम्सा 8 part यह कर लेते हैं तो इसमें भी आपको क्या करना पड़े यहां से देख लेते हैं 6 plus unroot 8 6 plus unroot 8 और फिर यह multiply करखा तो यहां पर फिर इसका तो identity लगा देता हूं चलो यहां पर लिख दिया तो कोई बात नहीं है और 6 minus unroot 8 तो इसको क्या लिख रिता हूं यहां पर कर देता हूं चलो using कर देता हूं क्या a plus b और दूसरे बरिकेट में a minus b देखो same thing है न एक बरिकेट में जुड़ गए एक में खट गए तो क्या करेंगे यह आगए आपका a square minus b square यह हम use करेंगे इसको ठीक है तो यहां से square of first minus square of second square of first का है six और इसका square minus square of second ठीक है तो यहां से यह तो कितना होगे इसका तो यह अपका 36 हो गया ठीक है यहां से cancel हो सकता है square root से यह square cancel हो जाएगा तो यह minus क्या गया 8 आ गया ठीक है अभी 36 से उसमें से 8 minus करते हैं तो कितने क्याते है 36 में से 8 minus किये तो 28 आ जाएंगे कितने आएंगे 28 आ जाएंगे ठीक है तो यह 28 कैसे नमबर यह रैसनल नमबर हो गया ठीक है इस तरह से 28 आपका यह आ गया है और यह रैसनल नमबर हो गया है तो students अभी हम इसका नियात्ट पार देख लेता है तो इसमें हम लोग यहां से directly कर देते हैं a plus b ka all square तो यह a है और यह b है तो यह पी मैं करता हूँ square of first plus square of second प्लस टू फरस्ट इन्टु सेकंट अणरू त्री और ये सेकंड केया है वन और ये अंडू त्री है और इसमें यूजिंग यहां पर करना चाहे तो यूजिंग कौनच अडिर्टी यूजिया हो मैं लिख देता हूं ए प्लस भी और इसका ये कोल स्वेर होता है अब का A square plus B square plus 2 AB यह वाले identity हमने use किया ठीक है इसको अभी हम solve करते हैं तो यहां से यहां से मैं cancel कर सकता हूँ 3 आ गया प्लस अभी यह square इसके उपर जाएगा तो 1 रहेगा और यह square इसके साथ जाएगा तो यह 3 बन जाएगा ठीक है प्लस 2 और यह इसको मैं अनरूर 3 से अनरूर 3 को cancel कर देता हूँ प्लस 2 हो गया अभी इसको solve करते है तो solve करते है तो यहां पर 3 और 2 हमने add किया तो क्या हैगा 5 और यह 1 बाइ 3 हो रहे है न 5 और 1 बाइ 3 आ जाएगा इस तरह से 5 और 1 बाइ 3 को मैं क्या लिसकता हूँ 16 बाइ 3 लिख सकता हूँ तो 16 बाइ 3 आपको clearly पता है क्या है यह rational number rational यह भी rational number हो गया इस तरह से आप लोग इसको कर सकते हैं ठीक है अब students इसके बाद हमारा 10th part इसका आता है तो 10th part में यहां से देखे तीन डोट लगा रहा है तो इसका मतलब क्या है यह यह नोन टर्मिन टर्मिनेटिंग है लेकिन हम देखते हैं क्या गई 124 12 हो रहा है तो रिपीट हो रहा है क्या हो रहा है रिपीट हो रहा है लेकिन टर्मिनेट नहीं हो रहा है तो ऐसा decimal expansion जो repeat हो और टर्मिनेट ना हो जो repeat तो हो लेकिन terminate ना हो तो वो क्या होता आपका rational नंबर ही होता तो इसमें हम answer के लिए क्या लिखेंगे rational rational नंबर यह भी rational नंबर है क्योंकि non-terminating but repeating है non-terminating but repeating है तो यह rational नंबर होगा अभी इसको देख लेते हैं तो यहाँ पे यह 3 dot लगा रखें यहां से तो इसका मतलब यह terminate नहीं हो रहा है और यहां से देखते है repeat होने का यहां पर point के बाद 01 है फिर यह 001 आगया फिर 001 आगया फिर 001 आगया तो इस तरह से यह non-terminating non repeating है terminate भी नहीं हो रहा है यानि खतम भी नहीं हो रहा है और repeat भी नहीं हो रहा है कभी कुछ आ रहा है कभी कुछ आ रहा है तो यह कैसे इस cancer क्या रहेगा आपका यह आपका irrational number हो जाएगा rational number यह irrational number होगा ठीक है इसका जो decimal expansion non terminating non repeating है इसका जो decimal expansion था वो non-terminating but repeating था इसमें repeat हो रहा था तो ये rational आएगा इसमें repeat भी नहीं हो रहा तो ये rational आजाएगा इस तरह स्टुडेंट्स आप अपने ये सारे questions कर सकते हैं स्टुडेंट्स अभी हमारा homework का time हो गया है तो homework में आपको क्या करना है revise exercise 1.3 and mcqs और mcq है वो आपको homework के साथ साथ मिल जाएंगे photos की मिलेगी वो आपको mcq अच्छी तरह से soul करने अच्छी तरह से समझना हो उनको ठीक स्टुडेंट्स टेंक्यू स्टुडेंट्स